Hello everyone, welcome to back my channel. आज हम ये kathal ki sabji बनाएंगे बहुत ही इजी तरीके से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने कटहल लिया है, ये लगभग एक किलो है। ये थोड़े बड़े बड़े साइज़ में है। तो इन्हें हम सबसे पहले उबालेंगे। तो उबालने के लिए हमने दो ग्लास तक पानी डाल दिया था और सीटी लगा दिया है। तो ये थोड़ा प्याज में लहसुन और अदरक ले लिया है, इन्हें पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये बॉईल कर लिया है लगभग दो सीटी में। अगर आप इसे बॉईल करके बनाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो इसे मैंने दो सीटी में ही बॉईल किया था। अब इसे मैं सबसे पहले छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लूँगी। देखिए बिल्कुल इस तरीके का। अब हम बनाना चालू करते हैं। तो इसे मैं सरसों के तेल में बनाऊंगी। तो यहाँ पे मैंने चार से पाँच चम्मच तक तेल डाल दिया है सरसों का और ये कटहल डाल दिया है। इसे अगर आप फ्राई कर देंगे तो ग्रेवी में इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा, इसलिए हमें इसे तीन से चार मिनट तक फ्राई करना है। शुरू में हमें हाई रखना है गैस का फ्लेम और बाद में हम थोड़ा फ्राई हो जाएगा तो मीडियम कर देंगे। तो देखिए मैं यहाँ पे मिक्स कर दे रही हूँ, अब ढक दूँगी। वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं है, आप बहुत ही इजी तरीके से बना सकते हैं। सबसे पहले बॉईल करिएगा, फिर इसे थोड़ी देर फ्राई कर लीजिएगा बस। तो यहाँ पे हमारा देखिए हो चुका है, थोड़ा गोल्डन ब्राउन कलर में आ गया है। तो हम अब इसे निकाल लेते हैं, हमें ज़्यादा इसे फ्राई नहीं करना है। अब इसका हम ग्रेवी बनाना चालू करते हैं। तो इसी कढ़ाई में मैं इसका ग्रेवी भी बनाऊंगी। तो यहाँ पे मैंने फिर से तेल डाल दिया है। तेल यहाँ पे लगभग तीन चम्मच तक डाला है और आधा प्याज काट के डाल दिया है। तड़के में हम प्याज ही लग डालेंगे। और ये पेस्ट डाल दिया है। आप ये पेस्ट को ज़रूर डालिएगा, स्किप मत करिएगा। तो यहाँ पे अब हम इसे भूनेंगे। तो मसालों में हम ज़्यादा कुछ ऐड नहीं करेंगे। इसमें मैंने सिर्फ दो चम्मच गरम मसाला ऐड किया है और एक छोटी चम्मच हल्दी। आप अगर तीखा आपको ज़्यादा पसंद हो तो आप यहाँ पे लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। मैं नहीं डालूँगी क्योंकि मैंने हरी मिर्च ली है। तो इसे हम डाल के मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे। मसाला हमारा जितना पका रहेगा स्वाद उतना टेस्टी आएगा, इसलिए हमें मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है। और हमें पकाना तब तक है जब तक ये थोड़ा दानेदार ना हो जाए और मसाला नीचे से थोड़ा ना चिपकने लगे, तब तक पकाना है।
तो यहाँ पे हमारा मसाला अच्छे से हो चुका है। हमने मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक पका लिया था और अब इसमें सारे हम कटहल डाल देंगे। डालने के बाद इन्हें हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और फिर हमने यहाँ पे लगभग दो ग्लास तक पानी डाला था इसे पकने के लिए। और ग्रेवी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लास्ट में सारा दिखाती हूँ। इसे मैंने लगभग 12 से 13 मिनट तक पका लिया था। तो यहाँ देखिए, ये मैंने इतना ग्रेवी रखा है, इसका एकदम सूखा बनाया है। और आप अगर इस तरीके से कटहल की सब्ज़ी बनाएंगे तो सबको बहुत पसंद आएगी। सो ज़रूर ट्राई करिएगा। Thank you.